National Green Tribunal के अंदर internship हर साल आती है, एक summer internship के तौर पे, एक winter internship के तौर पे, लेकिन जो ये National Green Tribunal NGT की internship है, ये तिनी जादा officially update नहीं होती है, कहीं भी आपको देखने को नहीं मिलती है, अब इसके बीचे क्या reason है, क्या logic है, इसके बारे में किसी को नहीं पता, लेकिन मेरी duty है कि मैं आपको एक एक update timely based पे, law students के फाइदे के लिए चीज़ बताता रहूँ, आप internship के मौके आपको देता रहूँ, और साथी में आपको updates देता रहूँ, ताकि आपका selection हो पाए, तो आप इस वीडियो को शुरू सरे कैन तक जरूर देखेगा, ताकि आपका NGT के अंदर अराम स कर पाए, और आपको कोई भी दिक्कत ना है, तो आप वीडियो पूरी शुरू सरे कैन तक जरूर देखेगा, मेरे नम है यूश, आप देखेगे रहे smart and legal guidance, बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, कि मेरे को जुडीशिरी का exam तो देना है, लेकिन मुझे ये नहीं बता कि कोचिंग कहां से ले हूँ, तो unacademy उन सभी लोगों के लिए सारी की सारी problem को solve करेगा, आपको judiciary का subscription का plan unacademy की तरफ से आ गया है, आपको लेना चाहिए, इसके लिए आपको unlimited access मिलता है, live classes चलती है, daily test series चलती है, top educators आपको जो है unacademy पे judiciary के platform पे तियारी कराते हैं, आपक तो 2 महीने का free मिलेगा, 24 महीने का, यानि 24 मंस का कोई plan खरीता है, तो आपको 3 महीने का free मिलेगा, साथी में price hike होने वाला है, अभी current prices आपको screen पे show हो रहे होंगे, कुछ time के बाद, अब prices बढ़ कर 9% price बढ़ जाएंगे, तो आप लोग जल्दी से जल्दी subscription ले लो, आपको 10% का discount मिलेगा, जो prices आपको screen पे show हो रहे हैं, उसमें आपको 10% का discount मिलेगा, हमारे यहाँ पे test series भी चलती है, T20 mock test series के नाम से, आपको SLG10 का code लगाना है, वो test series भी आपके लिए unlock हो जाएगी, अभी अनिल खना सर का, करन सर का, अपने batches running में है, आप directly join कर सकते हो, test series join कर सक बस शर्त एक ही है, आपको code यूज करना है, SLG10 का 10% discount के लिए, सबसे पहली बात आती है, national green tribunal, अपने आप में इतनी बड़ी authority है, जहां पे retired judges को hire कर जाता है, केस की सुनवाई करने के लिए, और बहुत बड़ा एक तरीके से court होता है, tribunal होता है, जो disputes को सुनता है, अब इ apply एक बारी जरूर करिएगा, और इसका भी एक अपना format है, अपना एक time limit है, और अपना एक duration है, सारी चीज़े आपको इस वीडियो के अंदर में बताता हूं, सबसे बिल्यार, ये जो है four weeks की होती है, चार अफतों की, यानिक एक महीनी के आपको internship करने का मौका मिलता है, आपने career के लिए अपने resume में एक tag लगाना, कि नयने भी NGT के अंदर internship करी हुई है, तीसी बात इसके अंदर आती है, कि आपको ध्यान देने वाली बात है, कि जैसी आपका selection होता है, तो आपको काम करने के लिए दिया जाता है, यहापे research work, research work आपको करना मिलेगा, एक particular topic आ आप अपने personal use में करके कही और publish कर सको, ऐसा बिल्कुल भी allowed नहीं होता, ऐसा breach, आप करोगे, violation करोगे, अगर आप ऐसा करते हो, चौती बात इसके अंदर आती है, कि यहाँ पर जो apply करने का format बिल्कुल simple है, आपको description box के अंदर में एक form देऊंगा, आप कसी form का print निकालना है fill out करना है, सारी details लगानी है, अपने previous mark sheets के बारे में, सारी photocopies आपको attach करनी है, अपने previous internships के बारे में आपको बताना है, और आपको अपने mark sheets के बारे में जरूर बताना है, क्योंकि जैसी आप application के अंदर जब attach कर लिया, आपको screen के अपर proper address हो रहा होगा, जहां पर आपको अपनी application भेज नहीं है, जैसी अपने application अब भी भेज दोगे, तो वहाँ पे commission एक committee बिठाती है, जो सारी applications को scrutinity करती है, पढ़ती है, समझती है, जाच करती है, कि यह जो बच्चा ने हमरे का application भेजी है, इसका academic records कैसा है, इसने पुरानी कभी internships करी है, यह नहीं करी है, यह इसका bad character तो नहीं है, इसका academic records कैसा है, कैसा है, नहीं है, और सारी बाते यह चेक करते हैं, at the end, जब यह जो committee है, आपकी application हो जाती है, फिर proper आपको mail बेजा जाता है, कि हमारे जो winter internship का program है, यह start होने वाला है, और हमने आपकी application को shortlist कर दिया है, आपको यह time slot है, etc, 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 अब जैसे कि winters आ रहा है, आने वाले हैं, तो उसके अंदर winters internships के लिए आप apply कर पाऊगे, आपकी application last date है, 1st October 2021 से पहले पहले, आपको अपनी application, जो मैं आपको बताईए, सारी format के अंदर, और जो address है, वो आपको screen को पर मैंने बताया था, तो वहाँ पर आपको application by post, by courier, by hand, as per your discussion, आप भेज सकते हो, और अगर आपको यहाँ पर selection होता है, तो आप मेरे बात पर बरुसर करिएगा, recommendation मैं आपको पूरा proper दे रहा हूँ, आपको यहाँ पर बहुत कुछ सीखने को मिलता है, और एक environment आपको ऐसा पता लगता है कि, यहाँ पे भी एक आपको सीखने की चीज प्रोग्राम के भी इसके उपर, जो आपके आने वाले career के अंदर आने वाले recognition के लिए और अपने resume के लिए बहुत आगे जाके काम आता है, आगे jobs में मिलने के लिए बहुत जादा help करता है, यही सीखने law students के लिए जितने भी internship के वेट कर रहे हैं, तो जब भी लोग अभी जाननी होती है, courts के orders जाननी होती है, supreme vote के high courts के latest, panels के records आपको जाननी होती है, तो आप मेरे चैनल को subscribe जरू करेएगा, आपको कोई भी doubt आता है, comment section में जरूर में को बताईएगा, साथ ही में, अपने करीबी दोस्तों को वीडियो को share करके उनको aware जरू करेगा, साथ ही मुझ